हेलो गाइस, तो गाइस यहाँ पे मैंने दिन की फर्स्ट ट्रेड लिया। यहाँ पे मैंने HDFC Bank में ट्रेड किया। यहाँ पे मैंने HDFC Bank के स्टॉक को शॉर्ट किया है और मैंने एवरेज अप के लिए भी और ऑर्डर भी लगाए हुए हैं। तो let's see, अभी देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आज इंडेक्स में ट्रेड नहीं किया क्योंकि दोस्तों Banknifty खुल रहा था लगभग 500 पॉइंट गैप अप, तो वहाँ पे गैप अप खुलने का तो कोई मतलब नहीं था, लेकिन वहाँ पे हम कॉन्ट्रा प्ले कर सकते थे, मतलब कि मार्केट के अगेंस्ट जाके हम वहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों वो कॉन्सेप्ट काफ़ी रिस्की हो जाता है और वहाँ पे इस तरह के ट्रेड जो लेते हैं वो एग्रेसिव ट्रेडर लेते हैं। और दोस्तों मैं एग्रेसिव ट्रेडर नहीं हूँ, मैं कंजर्वेटिव ट्रेडर हूँ, मैं बहुत ही सेफ काम करके चलता हूँ। तो let's see, अभी हम अपने स्टॉक में बने रहेंगे और एवरेज अप भी करेंगे। यहाँ पे अगर ये स्टॉक हमें नुकसान देगा तो हम यहाँ पे बहुत ही छोटा सा लॉस लेके बाहर आ जाएंगे। तो भाई लोगों यहाँ पे मेरी और क्वांटिटी ऐड हो चुकी है और यहाँ पे क्वांटिटी हो चुकी है पचास। तो अभी देखते हैं कि अब हमें इस ट्रेड को कहाँ तक होल्ड करना है, कहाँ तक ये हमें प्रॉफिट देता है। और दोस्तों यहाँ पे जो मैंने ट्रेड ली है वो इस वजह से ली है क्योंकि दोस्तों मैं जो HDFC Bank है उसके रिजल्ट एक्सपेक्टेशन से थोड़े वीक आए थे, तो इसी वजह से मैं इस स्टॉक में थोड़ा बेयरिश हूँ। और दोस्तों जैसे कि मैंने ट्रेड ली हुई है यहाँ पे दोस्तों मेरा सेम डिसिप्लिन रहेगा, ऐसा नहीं कि मैंने ट्रेड ले तो ली और मैं यहाँ पे अनडिसिप्लिन होके काम करूँगा। मैं वही रूल रेगुलेशन अपनाऊंगा और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ से काम करूँगा। और आप देख सकते हैं इसने नया लो लगा दिया सोलह सौ तिरसठ का। तो यहाँ पे मैं सेम ऐसे ही करूँगा दोस्तों, अपना जो मेरा टारगेट है वो हमेशा बड़ा ही रहेगा और मैं यहाँ पे कुछ क्वांटिटी एग्जिट भी कर दूँगा और कुछ को मैं होल्ड करके रखूँगा। और दोस्तों यहाँ पे इसका नया लो लग चुका है सोलह सौ साठ के भाव का, प्रॉफिट भी हमारा तीन सौ के आसपास हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारी हाफ क्वांटिटी है वो बुक हो चुकी है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे जो हमारी क्वांटिटी है उसको तो हम ट्वेंटी फाइव ही कर देंगे और जो हमारा स्टॉप लॉस है उसे हम कॉस्ट पे रख देंगे। ठीक है, कॉस्ट पे तो ऑलरेडी था ही, लेकिन यहाँ पे हम इसको ओके। अब दोस्तों इस ट्रेड में हमें लॉस नहीं हो सकता। अब यहाँ पे हम शांति से बैठेंगे और जो प्रॉफिट होगा वो भी दोस्तों कोई ज़्यादा बड़ा नहीं होगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पे हमारी क्वांटिटी काफ़ी छोटी थी। तो भाई लोगों यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका लो लग चुका है सोलह सौ चौवन का। और आप देखिए ओनली दोस्तों छोटी सी क्वांटिटी में यहाँ पे हम अभी साढ़े पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट गेन कर रहे हैं। तो दोस्तों ये होता है अगर आप छोटी क्वांटिटी लेते हो तो आप ट्रेड को होल्ड कर पाओगे। तो हमेशा छोटी क्वांटिटी से ही ट्रेड करें, पॉइंट्स बड़े निकाले। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है वो जा चुका है। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे सोलह सौ चौंसठ के भाव पे हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जा चुका है और हमने यहाँ पे तीन सौ रुपये तक का प्रॉफिट गेन कर लिया, वो भी छोटे से क्वांटिटी में। इसने मुझे पाँच सौ साढ़े पाँच सौ तक का भी प्रॉफिट दिखा दिया था, लेकिन दोस्तों वहाँ पे ये और ज़्यादा नीचे गिर सकता था, लेकिन यहाँ से रिवर्स हुआ तो यहाँ से मैंने एग्जिट कर लिया। तो भाई लोगों अभी यहाँ पे मैंने दिन की सेकंड ट्रेड ली है। यहाँ पे मैंने Banknifty कॉल को शॉर्ट किया है। तो let's see, अभी देखते हैं कि ये ट्रेड हमारे फेवर में जाता है या फिर हमारा स्टॉप लॉस लेके जाता है। तो let's see. तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो प्रॉफिट था वो भी ख़त्म हो चुका है ऑलमोस्ट। तो दोस्तों इसमें ज़्यादा वेट मैं नहीं करूँगा, मैं इसको तुरंत से एग्जिट कर दूँगा। तो let's see, अभी देखते हैं। तो भाई लोगों यहाँ पे बिना किसी देरी के मैंने ट्रेड से एग्जिट कर दिया दोस्तों। जहाँ पे मैंने ट्रेड लिया था वहाँ पे मुझे ब्रेकआउट मिला, लेकिन दोस्तों वो ब्रेकआउट फेल हो गया, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे ब्रेकआउट फेल हुआ तो मैंने यहाँ पे इमीडिएटली अपने ट्रेड से एग्जिट कर दिया बिना किसी वेट के। तो दोस्तों देखो, हमें अपना डिसिप्लिन मेंटेन करके चलना होता है। दोस्तों अगर हमें ये ब्रेकआउट मिला और ब्रेकआउट नहीं चला तो वहाँ पे एग्जिट करना ही बनता था, ठीक है, ना कि हम अपने ट्रेड को लेके बैठे या फिर अपने स्टॉप लॉस हिट होने का वेट करें। तो आप देख सकते हैं प्राइस अब एक सौ पचासी छियासी पे आ चुका और मैंने यहाँ पे इसको एक सौ अठहत्तर पे एग्जिट कर दिया, ठीक है। तो हमें यहाँ पे इमीडिएटली एक्शन लेने होते हैं। और दोस्तों हमने यहाँ पे एक छोटू सा लॉस ले लिया है जो कि बिल्कुल ही छोटू सा है। और दोस्तों वैसे तो मैं आगे कोई ट्रेडिंग नहीं करने वाला, अगर मैं ट्रेड लेता भी हूँ तो आपको बिल्कुल अपडेट करूँगा। तो भाई लोगों उसके बाद मैंने यहाँ पे कोई भी ट्रेड नहीं ली। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने मॉर्निंग में एच डी एफ सी को शॉर्ट किया था, मैंने यहाँ पे एवरेज अप किया तो मुझे यहाँ पे कोई छोटा मोटा सा प्रॉफिट भी हुआ था। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक सौ तिरसठ के भाव पे बयालीस हज़ार तीन सौ कॉल को शॉर्ट किया था और यहाँ पे मुझे जो ब्रेकआउट मिला वो ब्रेकआउट डिसकंटिन्यू हो गया, मतलब फेल हो गया। तो मैंने वहाँ पे बिना किसी देरी के अपने ट्रेड को एग्जिट कर दिया। तो दोस्तों आइए मैं आपको Banknifty का चार्ट भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों हम आ चुके हैं Banknifty के चार्ट पे। आप देख सकते हैं Banknifty मॉर्निंग में लगभग 500 पॉइंट का गैप अप खुला, ठीक है। उसके बाद Banknifty ने यहाँ पे एक रेड कैंडल बनाई और यहाँ से फिर Banknifty नीचे फिसलता चला गया और फिर यहाँ से थोड़ी सी इसने रिकवरी ली। तो दोस्तों इसी वजह से मैंने यहाँ पे मॉर्निंग में मार्केट के ओपन होते ही मैंने कोई ट्रेड नहीं ली। दोस्तों अगर मैं यहाँ पे मार्केट की ओपन होती पुट साइड एंट्री ले लेता, मतलब कि पुट को शॉर्ट करता, तो दोस्तों यहाँ पे मुझे काफ़ी मोटा नुकसान देखने को मिल सकता था। तो दोस्तों यहाँ पे हमने एक बहुत ही छोटू से लॉस के साथ एग्जिट किया। एंड चलिए दोस्तों अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।